बुलंदशहर कैश बैग काटने वाला इंटर स्टेट फैमिली गैंग गिरफ्तार। गिरफ्तार फैमिली गैंग के सदस्य भाई बहन भाभी राहगीरों का बैग काट कर पार कर देते थे कैश। राहगीरों को उलझा बैग काट कर नकदी साफ कर देता था inter state family gang. Haryana, U P, Rajasthan में भी कई वारदातों को अंजाम दे चुका है इंटर स्टेट फैमिली गैंग। गिरफ्तार फैमिली गैंग से एक लाख पैंसठ हजार नगद, एक एक्स यू वी कार भी बरामद। गिरफ्तार फैमिली गैंग की एक महिला सदस्य है बी एस सी गणित डिग्री धारक। पुलिस ने फैमिली गैंग के तीन सदस्य सत्येंद्र, पूनम और पूजा को किया गिरफ्तार। बुलंदशहर सिटी कोतवाली पुलिस ने फैमिली गैंग के सदस्य को गिरफ्तार कर किया तीन वारदातों का खुलासा खुलासा।
वार्ता की गई है, किस तरीके का ये महिलाओं का गैंग गिरफ्तार हुआ है?
पिछले दिनों बुलंदशहर में कुछ घटनाएं हुई थी जिसमें कि वृद्धजन जो कि बैंक से पैसे निकाल के आते थे, वो जब ई रिक्शा में बैठ के जा रहे होते थे तो उनके बैग को काट करके उससे पैसे निकाल लिए जाते थे। इसमें इस घटना के अनावरण के लिए थाना कोतवाली नगर की टीम को लगाया गया था, जिनके द्वारा सी सी टी वी जब चेक किया गया तो ये पाया गया कि इन सभी केसेस में इन वृद्धजनों के बगल में एक महिला बैठी है। जब और अन्य सी सी टी वी चेक किए गए तो उसके आधार पे कुछ इनपुट्स मिले जिसको कि डेवलप किया गया, जिसके आधार पर आज तीन लोगों को गिरफ्तार किया गया है, जिसमें दो महिलाएं हैं जो कि आपस में ननद भाभी लगती हैं और एक पुरुष है जो कि इनमें से एक महिला का भाई है। कुल ये तीन लोग हैं जो कि हरियाणा के में रह रहे हैं और मूल रूप से यहाँ बुलंदशहर के चोला के रहने वाले हैं। पूछताछ में इन्होंने बताया कि ये इस तरीके की टप्पेबाजी की घटना कई सारे कर चुके हैं और इनके लोकेशन इत्यादि को चेक किया गया तो उत्तर प्रदेश में ही जनपद बाराबंकी, एटा, अलीगढ़ इत्यादि जनपदों में इनके द्वारा इनका मूवमेंट पाया गया और वहाँ की भी घटना इन्होंने कबूली। साथ ही साथ ये राजस्थान तरफ भी गए हैं, वहाँ पे भी इन्होंने घटनाएं करी हैं। सी सी टी वी फुटेज के आधार पर इन्हें आज न्यायिक अभिरक्षा में भेजा जा रहा है। इनके पास से एक लग्जरी गाड़ी, एक्स यू वी गाड़ी जिससे कि ये घटनास्थल पर जाते थे, वो बरामद किया गया है और एक लाख पैंसठ हज़ार रुपये जो कि जनपद की तीन घटनाओं से संबंधित हैं वो बरामद किया गया है। इनका जैसा मैंने बताया मॉडस ऑपरेंडी ये थी कि ये वृद्धजनों को, खास करके वृद्ध महिलाओं को टारगेट करते थे और इनमें से एक महिला है जो कि काफ़ी पढ़ी लिखी है, उसने बी एस सी कर रखी है और वो इस पूरे।